हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे एक बहुत ही मज़ेदार सी recipe जो मुंबई का फेमस street food है। मुंबई में ये आपको हर एक चाट स्टॉल पे देखने को मिल जाता है दोस्तों। वैसे तो वहाँ पे इसको हरी धनिया की चटनी के साथ खाते हैं दोस्तों। आज हम दो तरीके बताएँगे इसको खाने के। बनाने का तरीका एक होगा और खाने के तरीके दो होंगे। आज हम इसको एकदम सरल तरीके से बनाना बताएँगे दोस्तों, जो आप लोग आसानी से घर पे बना पाएँगे। तो आइए दोस्तों, हम इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। क्रिस्पी करारे आलू batata vada की recipe बनाने के लिए हमें चाहिए दोस्तों उबले हुए आलू। इन आलूओं को हमने कद्दूकस करके रखा हुआ है दोस्तों। आलूओं को हमें इतना मैश करना है कि इसमें एक भी गुठली नहीं रहनी चाहिए दोस्तों। आप चाहे कद्दूकस कर सकते हैं या फिर फोक की सहायता से इसको मैश कर सकते हैं। अब दोस्तों हम एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल को गर्म करेंगे और आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच ही हम इसमें राई को ऐड करेंगे और बहुत थोड़ी सी हम इसमें हींग को ऐड कर लेते हैं। और अब इसमें हम ऐड करेंगे दरदरा कुटा हुआ अदरक और हरी मिर्च। दोनों को हम हाथ से ही किसी से कूट लेंगे दोस्तों, या फिर एक बार आप इसको ग्राइंडर में चला के मोटा मोटा पीस लेंगे। और थोड़ी सी हम इसमें करी पत्ता को भी ऐड करेंगे और इनको हम हल्का सा भून लेते हैं। और अब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर को ऐड करेंगे। आधा चम्मच के लगभग हम इसमें धनिया पाउडर को ऐड करेंगे। और अब इसमें हम मिर्च पाउडर को ऐड करेंगे। दोस्तों, मिर्च आप हमेशा अपने अनुसार ऐड कीजिएगा, जैसे भी आपको चटपटा पसंद हो आप अपने अनुसार मिर्च को ऐड कीजिएगा यहाँ पे। और इन मसालों को हम हल्की आंच पे ही हल्का हल्का भूनेंगे, तभी हम इसमें कद्दूकस किए हुए आलूओं को ऐड करेंगे। और अब इसमें हम स्वादानुसार नमक को ऐड कर लेते हैं दोस्तों। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आंच को हम एकदम लो फ्लेम पे रखेंगे, नहीं तो नीचे से मसाले ये जल भी सकते हैं। और अब दोस्तों इन आलूओं को हमें अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर लेना है। दबाते हुए हम इन आलूओं को मसाले के साथ अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे इस तरीके से।
हमें इन आलूओं को दोस्तों भूनना नहीं है, बस अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और जैसे ये अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, हम इनको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो आइए दोस्तों हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। हमें एक बड़ा सा बॉल ले लेना है दोस्तों और इसमें हम ऐड करेंगे बेसन को। हम बेसन को यहाँ पे एक बड़े चम्मच से नाप के ले रहे हैं दोस्तों। तीन चम्मच के लगभग हम यहाँ पे बेसन को ले रहे हैं। यदि हम इसको कप से नाप के लेते हैं तो हमने यहाँ पे डेढ़ कप के लगभग बेसन को लिया हुआ है दोस्तों। और बेसन को हम छान के ही लेंगे दोस्तों। बेसन को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं दोस्तों, जितनी भी आप batata vada तैयार कर रही हैं उसी के अनुसार आप बेसन को ले लीजिएगा। सबसे पहले इसमें हम थोड़ी सी हींग को ऐड करेंगे और अब इसमें हम आधा चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर को ऐड कर लेते हैं। और अब इसमें हम ऐड करेंगे दोस्तों बहुत थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर को ऐड करेंगे। आप चाहें तो दोस्तों इसमें गरम मसाला को भी ऐड कर सकते हैं, पर गरम मसाला हमें इसमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है तो हम इसमें ऐड नहीं करने वाले हैं। स्वादानुसार इसमें हम नमक को ऐड करेंगे। और अब इन सभी चीज़ों को दोस्तों अच्छे से पहले हमें मिक्स कर लेना है इसमें और थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी को ऐड करेंगे और एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे इसका हम। पानी को दोस्तों थोड़ा थोड़ा करके ही इसमें ऐड कीजिएगा। एक साथ पानी डालने से बेसन में गुठलियाँ पड़ सकती हैं, तो हम धीरे धीरे करके ही इसमें पानी को ऐड करेंगे और इसका एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी जो है दोस्तों इसी तरीके से रखनी है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच के लगभग बेकिंग सोडा और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। तो रख देते हैं इसको एक साइड में। आलू हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं दोस्तों। हम इन आलूओं से गोले तैयार करेंगे। इस तरीके से हम सारे गोले तैयार करके पहले से रख लेंगे तो हमें आसानी होगी बनाने में। और यहाँ पे एक कढ़ाई में हमने तेल को पहले से ही गर्म होने रख दिया है।
अब दोस्तों हम एक गोला ले लेंगे और इस बैटर में हम डिप करेंगे इस तरीके से। आप चाहें तो चम्मच से भी कर सकते हैं। और इस तरीके से चारों तरफ से हमें बेसन में इसको लपेट लेना है और आराम से हम इसको निकाल लेते हैं और फटाफट से हम इसको कढ़ाई में ऐड करेंगे। तेल हमारा यहाँ पे दोस्तों अच्छे से गर्म होना चाहिए, तभी हम इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो पहले तेल को चेक भी कर सकते हैं कि ये अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं। इसी तरीके से हम ऐड करेंगे और हल्की आंच पे ही हमें इनको धीरे धीरे करके अच्छे से सेकना है दोस्तों, जब तक कि ये हल्के से ब्राउन नहीं हो जाते, इनका कलर चेंज नहीं हो जाता। और ये देखिए दोस्तों, कितने क्रिस्पी करारे batata vada तैयार हुए हैं। आप चाहें तो दोस्तों हाथ से भी इनको इसमें छोड़ सकते हैं, बैटर में डिप कीजिएगा गोले को और इस तरीके से आप हाथ से भी इनको तेल में छोड़ सकते हैं। और इनको हम अच्छे से फ्राई करेंगे ब्राउन होने तक, क्रिस्पी करारे। और आइए दोस्तों हम फटाफट से इसकी प्लेटिंग करेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, क्रिस्पी करारे आलू batata vada की recipe तैयार है। हम इसको दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगता है ये दही के साथ भी। इसमें हम हरे धनिए की चटनी, चाट मसाला, भुना हुआ जीरा और मीठी चटनी को ऐड करेंगे। लेकिन दोस्तों मुंबई में इसको हरे धनिए की चटनी के साथ ही सर्व किया जाता है, लेकिन ये तरीका भी बहुत ही अच्छा है, आप ज़रूर इस तरीके से खा के देखिएगा। तो है ना कितनी मज़ेदार सी recipe, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। recipe अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए thank you.